प्रिय विद्यार्थियों, आज हम कक्षा 11 के जीव विज्ञान में अध्याय चार, प्राणी जगत के तीसरे सत्र में आपका स्वागत करते हैं। इसमें हम संघ मोलस्का, एकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा, कॉर्डेटा के विषय में जानकारी हासिल करेंगे तथा कॉर्डेट के वर्गीकरण के साथ वर्ग साइक्लोस्टोमेटा के विषय में जानेंगे। आइए इस सत्र के अध्ययन के परिणाम जानें। विद्यार्थियों को संघ मोलस्का, एकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा, रज्जुकी के विशिष्ट लक्षणों को उदाहरण सहित समझने, पहचानने में सहायता करना। विद्यार्थियों को रज्जुकी के विशिष्ट लक्षणों के साथ उसके वर्गीकरण को समझने में सहायता करना। साइक्लोस्टोमेटा के लक्षणों को पहचानने और समझने में सहायता करना। विद्यार्थियों में रेखाचित्र तथा लेखन निपुणता में सहायता करना। विद्यार्थियों में वैज्ञानिक मानसिकता, जिज्ञासा, रचनात्मक सोच और सौंदर्य बोध विकसित करना। विद्यार्थियों में इस पृथ्वी पर मौजूद विशाल विविधताओं के विषय में जागरूक करना। इन विविधताओं को अपने जीवन से संबंध व्यक्त करना। पिछले सत्र में हमने ऑर्थोपोडा तक पढ़ा था। आइए इस सत्र में हम मोलस्का से शुरू करते हैं। आपने बाजार में शंख, कौड़ी इत्यादि बिकते देखा होगा। ये सभी इसी संघ के जीव हैं। मोलस्का का अर्थ कोमल शरीर वाले जीव होते हैं। यह प्राणी जगत का दूसरा सबसे बड़ा संघ है। इसका आवास ज्यादातर स्थलीय या जलीय होता है। इनमें से अधिकांश स्थलीय नम मिट्टी में पाए जाते हैं। यह त्रिकोणकी होते हैं, अर्थात यह तीनों भ्रूणीय स्तर से विकसित होते हैं। इनमें सच्ची प्रगुहा पाई जाती है। इनमें अंग तंत्र स्तर का संगठन होता है। त्रिकोणकी, सच्ची प्रगुहा तथा अंग तंत्र स्तर का संगठन रज्जुकी संघ तक पाया जाता है। आइए इसकी शारीरिक संरचना के विषय में जानें। कोमल शरीर होने के कारण शरीर कठोर कैल्शियम के कवच से ढका होता है, जो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। शरीर अखंडित, जिसमें सिर, पेशीय पाद तथा एक अंतरंग कुकुद होता है। पेशीय पाद चलन में सहायता प्रदान करता है। प्रवार गुहा त्वचा की नरम तथा स्पंजी परत कुकुद के ऊपर प्रवार बनाती है। कुकुद और प्रवार के बीच के स्थान को प्रवार गुहा कहते हैं। आखिर ये जीव सांस कैसे लेते हैं? प्रवार गुहा में पक के समान क्लोम पाए जाते हैं, जो श्वसन में सहायता करते हैं। सिर पर संवेदी स्पर्शक होते हैं।
मुख में रेती के समान रेती जिह्वा रेडुला पाया जाता है, जो भोजन को घिसने का काम करता है। आइए इन जीवों में जनन किस प्रकार होता है जानें। यह एक लिंगाश्रय होते हैं तथा अंडज भी। परिवर्धन प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष हो सकते हैं। आइए कुछ अद्वितीय लक्षण जो इस संघ में पाए जाते हैं जानें। इनमें तंत्रिका तंत्र शरीर के ऐंठन के कारण अंग्रेजी की संख्या आठ की आकृति का होता है। रुधिर रंगहीन या हीमोसाइनिन के कारण नीला रंग का होता है। उत्सर्जन उत्सर्गिकाओं के द्वारा होता है। मोलस्का के उदाहरण हैं हेलिक्स, बाघ घोंघा, टाइटन, यूनियो इत्यादि। क्या आप जानते हैं प्राकृतिक मोती कैसे बनता है? जब एक रेत का कण या परजीवी कवच और प्रवार के बीच चला आता है, तब प्रवार नेकरे की संकेंद्रित परतें उनके चारों तरफ बनाती हैं। कुछ समय बाद यही मोती में परिवर्तित हो जाता है। आपको मालूम है, इसी प्रक्रिया के द्वारा हम मोती की कृत्रिम खेती करते हैं। जापान ने सर्वप्रथम मोती की कृत्रिम खेती की शुरुआत की। पिंकटाडा मुक्ता शुक्ति सबसे बेहतरीन मोती बनाती है। कृत्रिम मोती इस प्रकार बनता है। सबसे पहले उपयुक्त प्रजाति को इकट्ठा किया जाता है। उन्हें उपयुक्त जगह देना जहां जनन हो सके। युवा को अलग कर उन्हें खास आकार तक विकसित होने देना। ग्राफ्टिंग करना, हाथों से क्षोभ कर कवच और प्रवार के बीच उत्तेजक को डाला जाता है। ग्राफ्टिंग के बाद जीव का ध्यान रखना ताकि मोती अच्छी तरह विकसित हो सके। उपज को धैर्य के साथ लंबे समय तक ध्यान रखना। बाद में थोड़े से प्रशिक्षण के बाद मोती को इकट्ठा करना। इससे किसानों को काफी आमदनी हो सकती है। आइए अब हम अगले संघ एकाइनोडर्मेटा के बारे में जानें। जब भी इस संघ की बात होती है तो हमारे ध्यान में एक खूबसूरत तारामीन आता है, जो मछली नहीं है। एकाइनोडर्मेटा का अर्थ शूल युक्त जीव होता है। इन जीवों का आवास कहाँ होता है? इनका आवास समुद्र है। सभी जीव समुद्रवासी होते हैं। यह सभी त्रिकोणकी तथा प्रगुही होते हैं। इनमें अरीय सममिति होती है सिवाय समुद्री कद्दू के, जबकि लार्वा द्विपार्श्व सममिति दर्शाते हैं। इकाइनोडर्मेटा के विशिष्ट लक्षण में जल संवहन तंत्र आता है, जो किसी भी संघ में नहीं पाया जाता। जल संवहन तंत्र इन जीवों में भोजन पकड़ने, चलने, श्वसन में सहायता प्रदान करता है।
अपमुखीय या मुखीय तल में एक बड़ा छिद्र पर मैड्रिपोराइट नाम का छलनी सदृश ढक्कन होता है। मुखीय तल पर मुख से लेकर हरेक भुजा के शिखर तक फैली एम्बुलेक्रल खांच होती है। प्रत्येक खांच के दोनों तरफ छोटे छोटे खोखले व संकुचनशील चूसक युक्त नालपादों की कतारें होती है, जो भोजन, गमन और श्वसन में सहायक होते हैं। आइए इनके पाचन तंत्र को समझें। पाचन तंत्र पूर्ण होता है। मुख्य केंद्रीय डिस्क अधर तल की तरफ होता है तथा गुदा डिस्क के अपमुखीय तल पर पाए जाते हैं। पाचन शरीर के बाहर होता है क्योंकि आमाशय बाहर आ जाता है। क्या इनमें उत्सर्जन तंत्र पाए जाते हैं? आप बिल्कुल सही हैं, उत्सर्जन तंत्र अनुपस्थित होते हैं। जनन तंत्र नर और मादा अलग-अलग होते हैं और लैंगिक जनन होता है। निषेचन बाह्य होता है, परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है तथा मुक्त प्लावी लार्वा अवस्था पाया जाता है। आपने पुनरुद्भवन के विषय में कक्षा 10 में पढ़ा होगा। शूलयुक्त प्राणी का किसी अंग के टूट जाने के बाद उसी अंग का पुनरुद्भवन होने के लक्षण दिखाई देते हैं। आइए इस संघ के कुछ सामान्य उदाहरण को देखें। समुद्री कद्दू, तारामीन, भंगुर तारा, समुद्री लिली इत्यादि। अब हम संघ हेमिकॉर्डेटा के विषय में जानेंगे। ग्रीक में हेमी का अर्थ आधा और कॉर्डा का अर्थ पृष्ठ रज्जु होता है। यह संघ पहले रज्जुकी संघ का एक उपसंघ के रूप में जाना जाता था, लेकिन अब इसे अरज्जुकी में एक अलग संघ में रखा गया है। इनका आवास समुद्र है। यह कृमि के समान समुद्री जीव हैं। ये सिलियरी फिल्टर फीडर होते हैं। ये द्विपार्श्व सममिति दर्शाते हैं। इनका शरीर नालाकार तथा तीन भागों में विभेदित होता है। शरीर के अगले भाग में सूंड, मध्य भाग में कॉलर तथा पिछले भाग में लंबा धड़ होता है। धड़ में तीन भाग होते हैं। पहला श्वास जननांग क्षेत्र, जिसमें एक जोड़ी जननांग पंख होते हैं, जिसमें जनन पिंड होते हैं। इसमें दो लंबे क्लोम छिद्र की पंक्तियां होती हैं। दूसरा यकृत क्षेत्र और तीसरा सबसे लंबा पश्च यकृत भाग होता है, जिसके टर्मिनल में गुदा होता है। जनन तंत्र नर और मादा सदस्य अलग-अलग होते हैं। निषेचन बाह्य होता है तथा परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है। इसके उदाहरण हैं बेलेनोग्लोसस, जिसे जीव कृमि कहते हैं, तथा सैकोग्लोसस। आइए अब हम रज्जुकी संघ के विषय में चर्चा करेंगे। ग्रीक में कॉर्डा का अर्थ छड़ तथा एटा का अर्थ धारण करने वाला होता है।
रज्जुकी त्रिकोणिकी होते हैं, द्विपार्श्व सममिति के साथ प्रगुही होते हैं। इनमें अंग तंत्र स्तर का संगठन होता है। रज्जुकी के विशिष्ट लक्षण इस प्रकार हैं। पृष्ठ रज्जु की उपस्थिति, एक पृष्ठ तंत्रिका रज्जु, एक जोड़ी ग्रसनी क्लोम दरारें। आइए रज्जुकी और अरज्जुकी में विशिष्ट लक्षणों की तुलना करें। रज्जुकी में पृष्ठ रज्जु उपस्थित होता है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पृष्ठीय, खोखला तथा एकल होता है। ग्रसनी में क्लोम छिद्र पाए जाते हैं। हृदय अधर भाग में होता है। एक गुदा पश्च पूंछ उपस्थित होता है। अरज्जुकी में पृष्ठ रज्जु अनुपस्थित होता है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र अधर तल में ठोस और दोहरी होता है। क्लोम छिद्र अनुपस्थित होता है। हृदय पृष्ठ भाग में होता है, अगर उपस्थित हो तो गुदा पश्च पूंछ अनुपस्थित होती है। अब हम संघ रज्जुकी के उपसंघ के विषय में जानेंगे। रज्जुकी के तीन उपसंघ हैं। पहला यूरोकॉर्डेटा, दूसरा सिफेलोकॉर्डेटा और तीसरा कशेरुकी। उपसंघ यूरोकॉर्डेटा, ग्रीक में यूरो का अर्थ पूंछ तथा कॉर्डा का अर्थ रज्जु होता है। पृष्ठ रज्जु टैडपोल शिशु अवस्था में सिर्फ पूंछ में पाया जाता है। लार्वा का वयस्क के रूपांतरण में पूंछ साथ ये रचना समाप्त हो जाती है, इसीलिए इसे अधोगामी रूपांतरण कहते हैं। वयस्क थैलीनुमा, असममिति तथा ट्यूनिक से घिरा होने से इसे ट्यूनिकेटा भी कहते हैं। उदाहरण है एसिडिया, सैल्पा, डोलियोलम। उपसंघ सिफेलोपोडा, ग्रीक में सिफेलो का अर्थ सिर तथा कॉर्ड का अर्थ रज्जु होता है। पृष्ठ रज्जु सिर से पूंछ तक फैली होती है तथा जीवन के अंत तक बनी रहती है। इसका उदाहरण ब्रैकियोस्टोमा, एम्फिऑक्सस या लैंसलेट है। पृष्ठ रज्जु और मेरुदंड शब्द का इस्तेमाल कभी-कभी एक दूसरे के स्थान पर किया जाता है। क्या ये दोनों शब्द का अर्थ एक है या अलग-अलग? पृष्ठ रज्जु और मेरुदंड के बीच अंतर ये है। पृष्ठ रज्जु की परिभाषा, यह एक लचीला छड़ है जो मीजोडर्म से उत्पन्न हुआ है और निम्न रज्जु की जीव के शरीर को सहायता प्रदान करता है। पृष्ठ रज्जु का कार्य, यहाँ कंकालीय पेशी उत्तक जुड़ते हैं। पृष्ठ रज्जु निम्न रज्जुकी में पाए जाते हैं। पृष्ठ रज्जु तंत्रिका रज्जु और आंत के बीच स्थित होते हैं। मेरुदंड 33 रीढ़ की हड्डी से बना है जो खोपड़ी से श्रोणी तक फैली होती है। मेरुदंड शरीर के गमन संरचना को सहारा देना तथा जुड़ने का आधार है। मेरुदंड उच्च रज्जुकी में पाया जाता है।
मेरुदंड तंत्रिका रज्जु के चारों ओर होता है। उपसंघ कशेरुकी का अर्थ होता है कशेरुक दंड या रीढ़ की हड्डी वाले जीव। यहाँ वयस्क अवस्था में पृष्ठ रज्जु अस्थिल या उपास्थिल कशेरुक दंड में परिवर्तित हो जाते हैं। कशेरुकी में दो, तीन या चार प्रकोष्ठ वाले पेशीय हृदय अधर में होता है। आप चित्र में देख सकते हैं। आइए कशेरुकी उपसंघ का वर्गीकरण प्रवाह चार्ट द्वारा समझते हैं। कशेरुकी को दो डिवीजन में बांटा गया है। पहला अनेथोस्टोमेटा, जिसमें जबड़ों का अभाव होता है तथा इसमें एक वर्ग साइक्लोस्टोमेटा होता है। दूसरा नेथोस्टोमेटा, जिसमें जबड़े उपस्थित होते हैं। इसे दो उच्च वर्ग में विभाजित किया जाता है। पहला पीसीज, जिसमें पख उपस्थित होता है और इसके दो वर्ग होते हैं, कॉन्ड्रिक्थिस और ऑस्टिक्थिस। दूसरा टेट्रापोडा चतुष्पाद, जिसमें चार पाद होते हैं और इसमें उभयचर, सरीसृप, एवीज तथा स्तनधारी वर्ग होते हैं। वर्ग साइक्लोस्टोमेटा का अर्थ होता है चक्रमुख। ये सभी प्राणी कुछ मछलियों के बाह्य परजीवी होते हैं। श्वसन के लिए 6 से 15 क्लोम छिद्र होते हैं। इनमें बिना जबड़ों का चूसक तथा वृत्ताकार मुख होते हैं। इनके शरीर में शल्क तथा युग्मित पखों का अभाव होता है। कपाल तथा मेरुदंड उपास्थिल होता है। परिसंचरण तंत्र बंद प्रकार का होता है। यह समुद्री होते हैं, किंतु जनन के लिए अलवणीय जल में प्रवास करते हैं। जनन के कुछ दिन बाद वे मर जाते हैं। उनका लार्वा कायांतरण के बाद समुद्र में लौट जाते हैं। इसका उदाहरण है पेट्रोमाइजन, लैम्प्रे, मिक्सिन, हैगफिश। आइए आपके लिए कुछ नियत कार्य है। पहला, क्या जल संवहन तंत्र और द्रव्य चालित तंत्र में कोई समानता है? दूसरा, रज्जुकी और कशेरुकी में अंतर बताइए। तीसरा, रज्जुकी के उन चार लक्षणों को बताएं जिससे वह अरज्जुकी से बेहतर जाने जाते हैं। आइए एक शीघ्र पुनरावलोकन करें। एकाइनोडर्मेटा हेमिकॉर्डेटा के आधारभूत तथा विशिष्ट लक्षणों को उदाहरण सहित समझें। संघ रज्जुकी के आधारभूत तथा विशिष्ट लक्षण के साथ उनका वर्गीकरण तथा वर्ग साइक्लोस्टोमेटा के विषय में जानें। विद्यार्थियों, अब इस अध्याय के बाकी वर्गों के विषय में हम अगले सत्र में पढ़ेंगे। धन्यवाद।